ने बहुत ज़्यादा दुख इस वक्त हो रहा है मुझको, लेकिन हैरानी है कि जानकारी आप तक पहुंचनी चाहिए। rohit sardana एक मशहूर एंकर, एक शानदार और जानदार बेबाक एंकर इस दुनिया में नहीं रहे। कुछ देर पहले हमने आपको जानकारी दी थी, लेकिन अभी इसमें एक अपडेट आया है। वही अपडेट है कि उनकी कोरोना पॉजिटिव होने की वजह से जान नहीं गई है, बल्कि उनको हार्ट अटैक आया था और हार्ट अटैक होने की वजह से उनकी जान चली गई। बयालीस साल के rohit sardana का अगर जिक्र करें दोस्तों तो बहुत शानदार आदमी rohit sardana थे। हरियाणा के कुरुक्षेत्र से वो बिलोंग करते थे, हरियाणा के कुरुक्षेत्र के वो थे। इस बीच लेकिन एक जो सवाल है हर किसी के जहन में इस वक्त आता है, वो जहन में सवाल हमारे भी है, शायद हो सकता है कि कुछ लोग जो मुझे देख रहे हैं उनके जहन में भी ये सवाल होगा कि वो ये कि rohit sardana के जाने की खबर जैसे ही सोशल मीडिया पर पहुंची, सुधीर चौधरी की ओर से, सुशांत सिन्हा की ओर से, जो मशहूर ये पत्रकार हैं, टीवी जर्नलिस्ट हैं, मशहूर एंकर हैं, उन्होंने जानकारी जब सोशल मीडिया पर खासकर ट्विटर पर ट्वीट की तो उसके बाद ये जानकारी लगभग सभी सोशल प्लेटफॉर्म पर आ चुकी थी। कई चैनल्स ने तो इसको दिखाया भी, चलाया भी, लेकिन आज तक जैसे संस्थान में जहां पर उन्होंने पिछले कई सालों तक काम किया और एक कोना, एक अच्छा उनका प्रोग्राम आता है दंगल, जिसमें एक अलग पहचान उन्होंने बनाई और उसी की टीआरपी की बदौलत भी आज तक एक अच्छे टीआरपी के मुकाम पर पहुंचा। उस चेहरे को देखने के लिए भी कई लोग वहां उस संस्थान का जिक्र करते हैं। कई मर्तबा तो ऐसा हो जाता है कि ऐसा कहा जाता है कि rohit sardana का चैनल, ये जिक्र कर दिया जाता है, लेकिन उस संस्थान ने एक नीचे पट्टी तक नहीं चलाई। ये थोड़ा समस्या परे हो जाता है। आप इसको लेकर क्या सोचते हैं वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। लेकिन हाँ, कुछ देर बाद, अभी कुछ देर बाद ही, यानी कि तकरीबन तकरीबन एक घंटे इस डेढ़ घंटे बीत जाने के बाद आज तक के तमाम मशहूर एंकर्स जो उनके सहयोगी थे वो फूट फूट कर रो रहे हैं। वो ये बता रहे हैं कि वो पल, वो क्षण उनके साथ कैसा व्यतीत वो करते थे, हंसी ठिठोली कैसी करते थे, वो सारी जो बातें हैं वो इस वक्त चैनल पर, न्यूज़ चैनल पर, आज तक पर ये जो बातचीत है तमाम एंकर्स की चल रही है। एक इसको ऐसे भी समझें कि क्या ये संस्थान की जिम्मेदारी नहीं बनती है कि बड़ी खबर जो हिंदुस्तान की है, एक बड़ा एंकर, एक बड़ा पत्रकार जब उसका निधन हो जाता है, उसकी जान चली जाती है, तो सबसे पहले उसको फ्लैश किया जाना चाहिए था, उसकी जानकारी दी जानी चाहिए थी। ये एक जो वक्त लगा ये थोड़ा समझ से परे है। इस पर बहुत डीप मैं जाना नहीं चाहता, लेकिन मैं आप पर छोड़ता हूं कि इसको लेकर आप क्या सोचते हैं कि क्या कोई इंतज़ार किया जा रहा था कि कोई जानकारी दी जाए ऊपर के लेवल पर, उसके बाद इस खबर को आप लेकर पहुंचे। एक सबसे तेज अपने आप को कहने वाला आज तक चैनल वो इसको लेकर पूरा मैकेनिज्म नहीं बना पाया। न्यूज़ रूम पूरा शॉक्ड था। ये सोशल मीडिया पर सब लोग ट्वीट कर रहे थे, लेकिन ये मैकेनिज्म नहीं बन पाया कि तुरंत के तुरंत ये जानकारी उनके चाहने वाले दर्शकों तक पहुंचे और उस संस्थान से पहुंचे जहां पर वो आखिरी वक्त में काम कर रहे थे। ये एक समस्या परे वाली स्थिति है। इसको मैं आप पर छोड़ता हूं कि आप इसको लेकर क्या सोचते हैं। मेरा कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि उस संस्थान की क्या कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है कि तुरंत उस चीज़ को बताया जाना चाहिए था कि उसके यहाँ काम करने वाला इंसान, क्योंकि आप तो जर्नलिस्ट हैं, क्योंकि आप तो एक टीवी चैनल हैं, तो टीवी चैनल को सबसे पहले ये चीज़ बतानी चाहिए थी या फिर नहीं बतानी चाहिए थी। जो भी सोचते हैं आप इसको लेकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि rohit sardana आखिरी वक्त तक डटे रहे, लड़ते रहे, कोरोना के जंग वो नहीं हारना चाहते थे। कोरोना से दंगल वो लगातार कर रहे थे। उन्होंने ये तक जिक्र किया था सोशल मीडिया पर कि कोरोना पॉजिटिव मैं हूं और दूसरी रिपोर्ट भी मेरी पॉजिटिव आई है, मैं उम्मीद करता हूं कि ये रिपोर्ट मेरी नेगेटिव आए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और उसके बाद आखिरकार दो दिन के बाद उन्होंने अपने प्राण छोड़ दिए हैं। प्लाज्मा डोनेट करने का जिक्र दोस्तों उन्होंने किया था। प्लाज्मा डोनेट करने को लेकर उन्होंने क्या कुछ कहा था वो मैं आपको एक बार बता देता हूं। वो एक ट्वीट जो उनका लगभग आखिरी क्षणों में जो था वो क्या उनका ट्वीट था वो एक बार मैं आपको जानकारी दे देता हूं कि उन्होंने क्या ट्वीट प्लाज्मा डोनेट को लेकर किया। क्योंकि प्लाज्मा डोनेट दोस्तों इसको लेकर बहुत ज़्यादा फोकस सरकार की तरफ से भी नहीं किया जा रहा है, ज़रूर कहा ज़रूर जा रहा है, लेकिन इसको लेकर आज तक ये जिक्र नहीं किया जाता कि हाँ आपको प्लाज्मा डोनेट करना चाहिए। rohit sardana वो कहते हैं, लिखते हैं, जितनी तादाद में कोरोना से मरीज ठीक हो रहे हैं उसके एक चौथाई लोग भी अगर प्लाज्मा डोनेट करने के लिए आगे आ आए आएँ तो फिर बहुत से लोगों की जान बच सकती है। आप ठीक हो गए हैं तो किसी और की ज़िंदगी की वजह बनिए, यानी कि प्लाज्मा को डोनेट कीजिए। rohit sardana का ये आखिरी वक्त का ये ट्वीट था। हालांकि वो लगातार ऐसी अपील पहले भी कई मरतबा कर चुके थे। अब मैं कंपैरिजन करता हूं और कंपैरिजन आपके ऊपर छोड़ता हूं कि विकास शर्मा जो आर भारत के शानदार एंकर थे, उन्होंने भी कुछ दिन पहले कोरोना से जंग उन्होंने हार ली। उसके बाद उनकी खबर को तुरंत फ्लैश किया गया रिपब्लिक भारत की तरफ से। लेकिन रिपब्लिक भारत ने इतना इंतज़ार नहीं किया कि शायद वो सोच रहे थे कि एंकर्स को लाया जाए, फिर एंकर्स वहाँ पर रोएं अपनी अपनी जो उनके साथ बातचीत हुई है, इतने क्षण जो rohit sardana के साथ इन एंकर्स ने बिताए हैं। मैं किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता हूं दोस्तों। मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि उस संस्थान ने उस खबर को सबसे पहले फ्लैश क्यों नहीं किया और किसका इंतज़ार, सरकार का क्या इंतज़ार किया जा रहा था कि ये खबर कोरोना से रिलेटेड करके दिखाई जाए या फिर नहीं दिखाई जाए। ये सारी चीज़ें तमाम बुद्धिजीवी हैं हमारे साथ, हमारे चैनल पर जुड़े हैं, वो अपनी बात रख सकते हैं, कह सकते हैं कि हाँ ऐसा है या फिर ऐसा नहीं है। और इन तमाम पहलुओं को देखते हुए आप किस तरीके से सोच रहे हैं, rohit sardana हालांकि इस दुनिया में नहीं रहे, तमाम उनके चाहने वाले लोग होंगे जो इस वीडियो को भी देख रहे होंगे। व्यक्तिगत तौर पर मैं भी उनसे बहुत लगाव रखता हूं और ये बताते वक्त भी मुझे बहुत ज़्यादा पीड़ा और दर्द महसूस हो रहा है कि वाकई क्या कोरोना से जंग बहुत ज़्यादा कठिन है। हालांकि आखिर में जो जानकारी मिली है, एक बार फिर आपको बता दूं कि कोरोना की वजह से उनकी जान नहीं गई है, बल्कि उनको अटैक आया था। अब क्या इसके पीछे की पूरी जानकारी है, पूरी तह तक अगर इसको देखा जाए, समझा जाए, तो वो हम आपके ऊपर छोड़ते हैं, क्योंकि जो चीज़ निकल कर सामने आई है वो यही है कि हार्ट अटैक की वजह से उनकी जान चली गई। और फिलहाल उनको लेकर पूरे देश में उनके चाहने वालों के दिलों में, और अभी भी कई लोगों का ये कहना है, जो उनके साथ काम करने वाले लोग हैं, उनका ये कहना है कि हम यकीन नहीं कर पा रहे कि मुस्कुराता हुआ चेहरा, बेबाक एंकर इस दुनिया से अलविदा कह गया है।